हम लोग हिस्ट्री में फ्रेंच रेवोल्यूशन वाला जो टॉपिक था उसमें हमने लास्ट टॉपिक स्टेट जनरल को कवर किया। स्टेट जनरल में हमने क्या देखा था कि स्टेट जनरल की मीटिंग 5 मई 1789 को बुलाई गई और उसमें जो वोटिंग सिस्टम था कि each state has one vote, इस वोटिंग सिस्टम को लेकर लफड़ा हुआ क्योंकि थर्ड स्टेट वालों ने डिमांड कर दिया क्या कि हमें each representative has one vote चाहिए, मतलब हर व्यक्ति को एक वोट चाहिए, और नतीजा मीटिंग डिसरप्ट हो गई, भंग हो गया और थर्ड स्टेट वाले बाहर निकल गए और ये मीटिंग 5 मई 1789 वाला सफल नहीं हो पाया। तो आगे क्या हुआ? आगे हुआ National Assembly का फॉर्मेशन। मतलब आज का टॉपिक है National Assembly कैसे बना या व्हाट National Assembly मान के चलो। तो National Assembly बनने के पीछे यही मीटिंग का डिसरप्शन का काउज था। जैसे ही मीटिंग डिसरप्ट हुआ तो थर्ड स्टेट के जितने लोग थे वो वापस घर नहीं गए, वो सारे रिप्रेजेंटेटिव्स क्या किए, पैलेस ऑफ वर्साइल में एक रॉयल टेनिस कोर्ट था, राजा का टेनिस कोर्ट था, वहाँ पे सब लोग इकट्ठा हो गए। ग्राउंड था बड़ा सा, सब लोग वहीं पे इकट्ठा हो गए और सब लोगों ने डिसाइड किया कि हम जब तक पूरे फ्रांस का कॉन्स्टिट्यूशन ना बना ले तब तक यहाँ से एक भी व्यक्ति घर नहीं जाएगा। और इन्होंने अपने आप को, इस भीड़ ने अपने आप को एक नाम दे दिया National Assembly, कि यही अब पूरे कंट्री को कंट्रोल करेगा, कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगा, राजा पे नियंत्रण करेगा। तो ये बैठे रहे वहीं पे, ठीक है, ये बैठे रहे। और ये ये घटना जो हो रहा था 20 जून 1789 को हो रही थी। इस पूरे भीड़ को, लगभग लाखों की भीड़ थी, जिसको दो व्यक्ति डील कर रहा था। पहला व्यक्ति था मिराबो और दूसरा व्यक्ति था अवेशियस। मिराबो जो था एक नोबेल फैमिली से था, लेकिन उसको सिंपैथी थी थर्ड स्टेट वालों के, इसलिए उसने सब वो सपोर्ट कर रहा था। यहाँ तक कि अवेशियस एक प्रिस्टली क्लास था, प्रिस्ट था फर्स्ट स्टेट से, और ये अवेशियस जो था थर्ड स्टेट्स को सिंपैथी दिखाते हुए इसने एक पम्फलेट भी लिखा। पम्फलेट का नाम है व्हाट इज थर्ड स्टेट. तो ये दोनों नोबेल और प्रिस्ट होते हुए भी सपोर्ट कर रहे थे, ऐसे बहुत सारे लोग सपोर्ट कर रहे होंगे। तो इस प्रकार से पूरे फ्रांस का ये National Assembly का जो बेस था ये टेनिस कोर्ट में पड़ गया। लेकिन अभी तो ये ग्रांटेड है नहीं, राजा तो इसको एक्सेप्ट किया नहीं, तो राजा कब एक्सेप्ट किया? राजा इसको परमिशन दे दिया 4 अगस्त 1789 को। 4 अगस्त सत्रह सौ नवासी को राजा ने इसको ग्रांट कर दिया। किसको? National Assembly को आप पास करो। तो सवाल है क्यों किया? राजा पे जब मीटिंग चली रही थी तो राजा पे प्रेशर क्या चीज़ का बना? तो थोड़ा सा वो सिचुएशन देख लेते हैं। क्वेश्चन क्या है कि राजा ने 4 अगस्त, लुई सिक्सटीन्थ ने 4 अगस्त 1789 को असेंबली पास क्यों किया? तो जरा उसी उसी ड्यूरेशन में, जून जुलाई का जो ड्यूरेशन है, अगर आप उसको देखोगे पूरे कंट्री वाइड, पूरे कंट्री साइड में, तो वहाँ पे अलग से सिचुएशन बन रखी थी। जैसे किसानों के बीच में र्यूमर फैला हुआ था कि जो लैंडलॉर्ड्स हैं वो क्या कर रहे हैं, किसानों के पके हुए फसल को बर्बाद करने आ रहे हैं। तो किसान भी क्या किया, बदले में ये लोग भी अपना इनके पास जो मिला, कुदाल हल जो भी मिला सब लेके निकल लिए कि भिड़ेंगे उससे, फसल को बचाएंगे। और इन लोगों ने लैंडलॉर्ड्स के गोडाउन्स पे, लैंडलॉर्ड्स के जो कासल होता है, मैनर्स होता है, उनके अटैक करके सब लूट लिया।
अब देखोगे बुक में दो चार को पॉइंट है, मेनर है, चैटवेक्स है, उन सब पे अटैक किया। मैनर मतलब होता है लैंडलॉर्ड का भेजा हुआ लोग, चैटवेक्स मतलब किला, कासल जहाँ पे ये लोग रहते हैं, तो इन सब पे अटैक किया, किसान लूट लिया। मतलब नॉर्मली ये समझाना चाह रहे हैं कि पूरे कंट्री में दंगा हो रही थी, लोगों थर्ड स्टेट वाले लोग दंगा करके रख दिए थे। इतना ही नहीं, शहरों में क्या हो रहा था, जो वेमेन थी वो ब्रेड के लिए दंगा कर रही थी, वो घंटों लाइन लगा के खड़ी रहती दुकान के बाहर, और उसके बाद क्या होता कि उनको ब्रेड नहीं मिलता, तो वो ऐसे करके उन्होंने क्या किया, दुकानों में तोड़फोड़ मचाना शुरू कर दिया। इसे ब्रेड राइट का नाम भी दिया जाता है। तो ऑल ओवर कहने का मतलब ये है कि पूरे कंट्री में दंगा हो रखा था। और साथ ही साथ इसके अलावा उसी दरमियान क्या हुआ, ये जो National Assembly में लोग इकट्ठे थे, अभी बता रहे थे, जो National Assembly में लोग इकट्ठा था वही सात हज़ार लोग मिलके चल दिए राजा के पैलेस की ओर। आपको फ्लैशबैक में ले जा रहे, ध्यान रखिएगा, राजा की ओर लेके चले गए, सात हज़ार की भीड़ गई और उनके ही बीच में अफवाह फैला कि राजा की आर्मी आ रही फायर करने की, तो उन्होंने पैलेस ऑफ बस्टाइल को फोर्टीन जुलाई को स्टॉर्म कर दिया। जैसे ही पैलेस ऑफ बस्टाइल स्टॉर्म हुआ तो लुई सिक्सटीन्थ डर गया, उसे लगा वायलेंस हो गया पूरे कंट्री में, इसे कंट्रोल करने का एक ही तरीका, इनको परमिशन दे दो। तो डर के मारे इन्होंने क्या किया, राजा लुई सिक्सटीन्थ ने National Assembly को फोर अगस्त 1789 को पास कर दिया। तो ये National Assembly पास क्यों किया गया, कैसे हुआ, हमने वो देखा, बना कैसे। अब पास होने के बाद National Assembly ने क्या किया, बहुत सारा चेंजिंग किया, और इसी चे-, इस चेंजिंग की वजह से फ्रांस में बहुत सारे बदलाव है। इसीलिए 1789 के ईयर को फ्रेंच रेवोल्यूशन का एडजैक्ट ईयर माना जाता है। जैसे क्या चेंजिंग किया, सबसे पहले तो तीथों को, तीथे को एबॉलिश कर दिया जो टैक्स चर्च लेता था, चर्च का जो ज़मीन था, एक्स्ट्रा ज़मीन जो था वो सीज कर लिया, जन्म के आधार पे जो प्रिविलेजेस थे उसको भी समाप्त कर दिया, और एक समान सब पे टैक्स लागू कर दिया। इतना कर चेंजिंग करने के बाद इस स्टेट जनरली को लगभग टू बिलियन लिवरे का कलेक्शन हुआ, तो फ्रांस का कर्जा सट गया। ये इतना ही तो कर्ज था लुई सिक्सटीन के समय में, कर्ज इसने सटा दिया। और सबसे इंपॉर्टेंट, National Assembly ने पूरे फ्रांस में एक नए सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया सितंबर 1791 में। नाम क्या है नए का, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, जिसका स्ट्रक्चर आपको देखो स्क्रीन पे हम ला दे रहे हैं। ये रहा आपका स्ट्रक्चर, आपको दिख रहा है ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में तीन पार्ट बन गया है। कॉन्स्टिट्यूशन जब बना 1791 में तो ये सिस्टम आया, जुडिशियरी, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव्स का। तो ये तीनों जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, जुडिशियरी, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव का, जुडिशियरी तो ठीक है, जजमेंट वाला है, एग्जीक्यूटिव में राजा और उसके मिनिस्टर्स लोग हैं, और लेजिस्लेचर में आ गया National Assembly जिसमें 745 मेंबर है, और ये 745 मेंबर चुने जा रहे हैं 50,000 इलेक्टर से। अब ये 50,000 इलेक्टर जो है 4 मिलियन वोटर से चुने जा रहे हैं। ये 4 मिलियन वोटर्स कहाँ से आया? पूरे कंट्री के पॉपुलेशन 28 मिलियन में से। तो 28 मिलियन में से सिर्फ 4 मिलियन को ही वोटिंग राइट्स था। क्यों? क्योंकि पूरे फ्रांस के सिटीजन को दो पार्ट में बांट दिया गया, active citizen and passive citizen. Active citizen उन्हें कहा जाता था जिनकी उम्र 25 से ज़्यादा हो, जो 3 दिन के मजदूरी के बराबर वोट, अ, टैक्स पेड करते हो, यही वोट दे सकते हो। और पैसिव सिटीजन में वेमेन के, बच्चे को, ओल्ड, ओल्ड को रखा गया।
जिनका 25 से कम उम्र था वो भी था, सिर्फ ये पैसिव सिटीजन थे। तो ऐसे करके 4 मिलियन लोग ही क्या कर पाए, वोट दे रहे थे। इसमें 50,000 इलेक्टर्स आ गए, उसमें से 745 National Assembly का मेंबर बन गया। अब National Assembly राजा को कंट्रोल कर रहा है। कैसे कंट्रोल कर रहा है? राजा को हर काम राजा इसी से परमिशन लेके करेगा, राजा और राजा के मिनिस्टरों को। राजा के पास बस इतना पावर है कि वो National Assembly के द्वारा पास किए गए किसी भी प्रोविज़न को बस स्टॉप नहीं कर सकता, बस सजेशन दे सकता है बदलने का, और कुछ नहीं कर सकता। तो इनडायरेक्टली मतलब ये कहा जा रहा है कि राजा है, बट राजा का पावर सारा का सारा चला गया National Assembly को। तो ये National Assembly पास होने के बाद ये सारे चेंजेज हुए पूरे फ्रांस में, लोगों के राइट्स भी अनाउंस किए गए। जैसे National Assembly ने एक डिक्लेरेशन पास आउट किया, डिक्लेरेशन का नाम था the declaration of rights of men and citizens, जिसमें right to freedom of speech, freedom of opinion, freedom of association, right to life जैसे टर्म को इंट्रोड्यूस की गई। तो ये आपका National Assembly था। इसी से रिलेटेड एक छोटा सा और टर्म है पॉलिटिकल सिंबल। तो पॉलिटिकल सिंबल जो है ये क्या है? पॉलिटिकल सिंबल को किसी भी ऐसे चीज़ को कह सकते हो जो आइडियाज़ को रिप्रेजेंट करता हो, मतलब लिखा लिख कर नहीं, सिर्फ उस फिगर को देख के, उस सिंबल को देख के किसी आइडिया को हम इमेजिन कर लें। और ऐसे बहुत सारे आइडियाज़ का फिगर पॉलिटिकल सिंबल का आपके बुक में दिया हुआ है, एक दो का आप यहाँ से भी देख सकते हो। अब ये फिगर जो है, हर फिगर, चाहे आप आई विद इन the triangle के अंदर का देख लो या दूसरी चीज़ों, सबका बगल में मीन्स भी दिया हुआ है। तो इसी पॉलिटिकल सिंबल को हम वन बाय वन क्या करेंगे, अगले वीडियो लेक्चर में एक्सप्लेन कर देंगे। तो आज हम लोगों ने देखा National Assembly कैसे बना और क्यों बना, कैसे पास हुआ और उसका चेंजिंग क्या हुआ। तो let's over it, next class का वेट करते हैं।